तमश्कार मुप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है काउंसलर केवल महिलाओं के लिए रिक्तियों की कुल संख्या की बात करें तो 213 पद पर आवीदन की मांग की गई है जिसमें यूर के लिए 84, EWS के लिए 21, BC के लिए 26, EBC के लिए 38, SC के लिए 35, ST के लिए 3, BC महिला के लिए 6 पद रिक्त है सेक्षनिक योगिता की बात करें तो जहां तक सेक्षनिक योगिता की बात है तो काउंसलर के पद के लिए मनोविज्यान, समाच शास्र, कानून में सनातक और 2 साल का समंदित छेत्र में कारे अनुभव जरूरी है वो महिला आवेदक जो LLB डिग्री धारक है उनको इस भरती में प्रात्मिक ताद दी जाएगी आईू सीमा की बात करे तो जहां तक आयू सीमा की बात है तो काउंसलर के पद के लिए अनुसू चित जाती आवेदकों के लिए अधिक्तम 42 साल अन्य सभी के लिए अधिक्तम 40 साल आयू सीमा निर्धारित की गई है चेनित अभ्यर्थियों को न्यूक्ती के बाद 15,000 रुपए प्रतिमा वेतन के रूप में दिये जाएंगे ध्यान रहे ये भरती 3-5 साल के लिए समविदा के आधार पर की जा रही है चेन प्रक्रिया की बाद करें तो कांसलर पद पर उमिद्वारों का सेलेक्शन 3 स्टेज के बाद होगा सबसे पहले लिखित परिक्षा कम्प्यूटर बेस टेस्ट होगा इसके बाद ग्रूप डिसकशन और इंटर्व्यू होगा लिखित परिक्षा का वेटेज 60 फीज दी होगा जबकि ग्रूप डिसकशन का 10 फीज दी और इंटर्व्यू का 30 फीज दी वेटेज होगा आवेदन शुल्क की बात करें तो इस भरती के लिए आपको कोई आवेदन शुल्क नहीं देना है आवेदन कैसे करें तो इच्छुक उमिद्वार जो आवश्यक योगिता रखते हैं और पातरता मांदन्ड के सभी नियमों और शर्तों को पूरा करते हैं और शर्तों को पूरा करते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए वेब लिंक का उपियो करके ओन्नाइन आवेदन कर सकते हैं आवेदकों को सलाह दी जाती है कि आवेदन करने से पहले इस भरती प्रक्रिया के सभी निर्धारित शर्तों और आवेदन करने की प्रक्रिया के बारे में विस्तरित जानकारी जरूर प्राप्त कर ले इसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक पर क्लिक करे याद रहे, और नाइन आवेदन करने की अंतिम तारीक 7 जून 2022 है अगर आप भी इन पदों पर आवेदन भरना चाहते हैं तो जल्दी करें, क्योंकि आपके पास परियाप्त सवे नहीं है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तर के लिए धन्यवाद